हिमाचल परदेश के शिमला में संजोली मस्जिद निर्मान को लेकर चल रहे विवाद में कोट का फैसला आ गया है कोट ने फैसला सुनाते हुए मस्जिद की तीन मंजिलों को तोड़ने का आदेश दिया है कोट ने तीसरी, चोथी और पांचवी मंजिल तोड़ने के लिए कहा है पिछले काफी समय से मस्जिद के अवे दिर्मान को लेकर विवाद बना हुआ था लेकिन अब कोट ने फैसला सुनाते हुए सबी विवादों पर पूंड विराम लगा दिया है कोट ने फैसला मस्जिद कमिटी की योर से लगाए गए आवेदन के बाद सुनाया है 14 साल और 46 सुनवाई के बाद ये फैसला आया है हाला कि अब मुस्लिम पक्ष हाई कोट जाने का एलान कर चुका है उदर देव भूमी संगर्श समीती ने फैसले का सुवागत किया है शनिवार को निगम कोट में सुबे और शाम को सुनवाई हुई और इस दोरान सभी पक्षों ने अपनी अपनी दलील दी मस्जिद की पेमाईश से लेकर अन्ने सभी रिपोर्ट पेश की गई और फिर आयुक्त ने मस्जिद की तीन मंजिल को अवेद पाया और दो महीने में गिराने के आदेश दिये हैं MC कोट के फैसले का देव भूमी संगर्श समीती ने सुवागत किया है और समीती के सायोजक मदन ठाकुर ने कहा कि हिंदू समाज की जीत हुई है हाला कि जमीन के मालिकाना हक का मामला अभी भी कोट में विचारा दिन है आपको याद दिला दे कि वीदे दिनों इस मामले में हिंदू संगठन के नेताओं ने भी अपना कड़ा विरोध दर्श कराया था उनकी भी यही मांगती की परदेश भर में बनी सभी मस्जिदों की जाच की जाने चाहिए कोट ने मस्जिद के अवेद मंजिल को तोड़ने का फैसला मस्जिद कमीटी की ओर से लगाए गई एक एप्लिकेशन के बाद सुनाया है एप्लिकेशन में मस्जिद कमीटी ने खुद मस्जिद के अवेद निर्मान को तोड़ने का प्रस्ताव रखा था संजोली मस्जिद विवाद पर शिमला वक्फ बोर्ड ने भी माना है कि संजोली मस्जिद की दो मंजिल अवेद है गोरतलव है कि मस्जिद से जुड़ा विवाद 2010 से चल रहा है इस मामले में 14 साल बाद फैसला आया है इसमें अब तक 11 बार नोटिस संबंदित पक्षों को बेजे गए और 47 बार कोर्ट में सुनवाई हुई इसके बाद फैसला आया है सितंबर महीने में संजोली में बड़ा परदर्शन भी हुआ था संजोली मस्जिद में अवेद निर्माण की बाद जनता के सामने सितंबर महीने में ही आई जहां मारपीट के मामले में आरोपीज मस्जिद में शरण लिये हुए थे बाद में लोगों को जब पता चला तो रोश परदर्शन शुरू हो गए इसके बाद मामले ने तूल पकड़ा तो मस्जिद में अवेद निर्माण की बाद सामने आई अब मस्जिद में अवेद निर्माण को गिराने के आदेश हुए है बता दे कि शिमला में NGT के सक्त आदेश के बाद धाई मंजिल से अधिक निर्माण नहीं हो सकता है लेकिन मस्जिद में चार मंजले बनाए गई थी